नमस्कार दोस्तों, नवरात्रि का पावन त्योहार आरंभ हो चुका है। नवरात्रों का यह पावन त्योहार नौ दिनों तक मनाया जाता है। इन नौ दिनों में माँ दुर्गा के नौ अलग अलग स्वरूपों की पूजा की जाती है। पूजा की विधि। नवरात्रि के पहले दिन माँ दुर्गा के शैलपुत्री स्वरूप की पूजा की जाती है। माता शैलपुत्री की पूजा सफेद रंग के पुष्पों से करें। साथ ही साथ माता को सफेद मिठाई का प्रसाद चढ़ाएं और माता की तस्वीर के आगे कपूर अवश्य जलाएं। पूजा के बाद माँ शैलपुत्री को गाय का घी अर्पित करें, जिससे माता आरोग्य काया का आशीर्वाद देती है और व्यक्ति का मन एवं तन दोनों निरोगी रहते हैं। अपने दाहिने हाथ में त्रिशूल धारण किए, बाएं हाथ में कमल शोभित एवं वृषभ पर सवार नवदुर्गा में प्रथम देवी शैलपुत्री है। माता शैलपुत्री को सती के नाम से भी जाना जाता है। इस नवरात्रि की कथा के अनुसार एक बार प्रजापति दक्ष ने एक बहुत बड़े यज्ञ का आयोजन किया। इस यज्ञ में उन्होंने सभी देवी देवताओं को आमंत्रित किया, परंतु भोलेनाथ को निमंत्रण नहीं भेजा। जब माता सती को यह ज्ञात हुआ कि उनके पिता एक अत्यंत विशाल यज्ञ का अनुष्ठान कर रहे हैं, तो उनका मन वहां जाने के लिए बेचैन हुआ। उन्होंने भोलेनाथ को अपने मन की सारी बात बताई। भोलेनाथ बोले, देवी, प्रजापति दक्ष शायद हमसे किसी बात पर रुष्ट हैं, इसलिए उन्होंने सभी देवताओं को इस यज्ञ में आमंत्रित किया है, परंतु उन्होंने हमें नहीं बुलाया, ना ही हमें कोई सूचना भेजी, इसलिए आपका वहां जाना उचित नहीं होगा। भोलेनाथ की यह बात सुनकर माता सती का मन शांत नहीं हुआ। पिता के द्वारा किए गए यज्ञ में सम्मिलित होने, माता और बहनों से मिलने की उनकी इच्छा और प्रबल होती जा रही थी। माता सती के आग्रह करने पर भोलेनाथ ने माता सती को वहां जाने की अनुमति प्रदान कर दी। घर जाकर माता सती ने देखा कि कोई भी उनसे प्रेम और आदर पूर्वक बात नहीं कर रहा। केवल उनकी माता ने उन्हें स्नेह से गले लगाया। अपने परिजनों के इस व्यवहार से मां सती के मन को बहुत दुख पहुंचा। इस सब से उनका मन ग्लानि और क्रोध से संतप्त हो उठा। वह सोचने लगी, भोलेनाथ की बात ना मानकर यहाँ आकर मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। अपने पति के इस अपमान को माता सती सहन ना कर सकी और उन्होंने उस यज्ञ कुंड की अग्नि में खुद को समा लिया। आय यह जानकर भगवान शंकर बहुत ही क्रोधित हुए। आय भोलेनाथ ने क्रोध में आकर अपने गणों को भेजकर दक्ष के यज्ञ का पूर्ण विध्वंस करवा दिया।
माता सती ने अपने शरीर को भस्म कर अगले जन्म में शैलराज हिमालय की पुत्री के रूप में जन्म लिया। माता शैलपुत्री का जन्म शिला यानी पर्वत से हुआ है, इसलिए इनकी पूजा अर्चना करने से जीवन में स्थिरता आती है। इनकी पूजा अर्चना से वैवाहिक जीवन सुखद हो जाता है और घर में सुख समृद्धि आती है। माता की पूजा अर्चना से मूलाधार चक्र जागृत हो जाते हैं, जिसके फलस्वरूप जीवन में फुर्ती और उत्साह का विकास होता है। साथ ही साथ माता शैलपुत्री की पूजा अर्चना से सभी प्रकार के दोष दूर होते हैं और सौभाग्य की प्राप्ति होती है एवं घर में सुख समृद्धि आती है। जय माँ शैलपुत्री। माता आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करे। जय माता दी।